हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। तो जैसा कि आप जानते हैं कि इस समय इंडिया में अभी लोकसभा के चुनाव चल रहे हैं और इस चुनाव को लेकर के सभी भारतीय किसी न किसी तरह से इन्वॉल्व या इसके ऊपर डिस्कशन कर रहे हैं। लेकिन इसी के साथ साथ भारत के इस चुनाव को लेकर के दुनिया के बहुत सारे देश न सिर्फ अपनी नज़र गड़ाए हुए हैं, बल्कि कई देश तो भारत के इस चुनाव को प्रभावित करने, इन्फ्लुएंस करने के चक्कर में लगे हुए हैं, चाहे वो अपनी comment से या फिर ओपिनियन दे करके या फिर किसी दूसरे माध्यम से। और ग्लोबलाइजेशन के दौर में हालांकि यह कोई नई बात नहीं है, क्योंकि बहुत सारे देश अपनी ट्रेड, इकॉनमी और रिलेशनशिप के चक्कर में दूसरे देशों के चुनाव पे अपनी नज़र बनाए रखते हैं। इसमें कोई नई या यूँ कहें कि बुरी बात नहीं है। लेकिन भारत के इस चुनाव को लेकर के कुछ देश ऐसे हैं जो कि भारत को बर्बाद करने, भारत की बढ़ती इकॉनमी से जल करके भारत के रास्ते में रोड़े अड़काने या फिर भारत की जो पॉलिसी है उसको बदलवाने के चक्कर में भी भारत के चुनाव को इन्फ्लुएंस करने में लगे हुए हैं, जो कि सबसे खतरनाक बात है। इसका ताज़ा एग्जाम्पल कोई और नहीं, हमारा पड़ोसी देश पाकिस्तान ही है, क्योंकि पाकिस्तान की तरफ से अभी ऐसे ऐसे ओपिनियन, कमेंट्स और सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडा या यूँ कहें कि फॉल्स इन्फॉर्मेशन को काफ़ी मात्रा में डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है। और बाकायदा अभी तो जो पाकिस्तान के कई पूर्व मंत्री रह चुके लोगों के भी ओपिनियंस आ रहे हैं और उन ओपिनियंस में ज़्यादातर एक ही चीज़ देखने को मिल रही है, वो है कि नरेंद्र मोदी जी भारत के लिए खतरनाक हैं और भारत के लिए सबसे अच्छा कोई प्राइम मिनिस्टर हो सकता है तो इस समय राहुल गांधी जी हैं। और हैरत की बात तो यह है कि कुछ ऐसे ही ओपिनियन चाइना से भी आ रही है और जो कम्युनिस्ट सपोर्टर बैठे हुए हैं यहाँ पे, वो तो बाकायदा यह बात फैलाने में लगे हुए हैं कि मोदी जी ने देश को बर्बाद कर दिया है। लेकिन अगर आप ध्यान से इस बात को देखेंगे और सोचेंगे, समझेंगे तो आपको सारी बात क्लियर हो जाएगी और समझ में आएगा कि आखिर माजरा क्या है और Kyon Pakistan aur China जैसे देश मोदी जी को हटाने में लगे हुए हैं और राहुल जी को भारत के पीएम बनाने में लगे हुए हैं और उसके लिए अपनी ओपिनियंस, सोशल मीडिया इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं।
पाकिस्तान की सारी हेकड़ी निकाल दी।
तो सबसे पहली बात यह है कि क्या कभी चीन और पाकिस्तान भारत की अच्छाई के बारे में सोच सकते हैं, भारत के भले के लिए बारे में सोच सकते हैं? किसी भी हालत में सच नहीं हो सकती, क्योंकि आप और हम सभी जानते हैं कि एक तो पाकिस्तान जिस तरह से उन्नीस सौ सैंतालीस में बनने के बाद ही भारत के ऊपर एक नहीं बल्कि कई बार भारत के ऊपर आक्रमण किया, भारत के अंदर धर्म के नाम पे आतंक फैलाया, भारत के मुसलमानों को भारत के ही खिलाफ करने के लिए प्रोपेगेंडा फैलाया और जिस पाकिस्तान से आए दिन गजवा हिंद करने की बात कही जाती है, रोज़ाना पाकिस्तान की टीवी पर, मीडिया पर भारत को हिंदू बनिया देश कह करके मजाक उड़ाया जाता हो, साथ ही साथ यह प्रोपेगेंडा किया जाता हो कि भारत के अंदर डेली मुसलमानों पे जुल्म हो रहा है। और इस समय तो ख़ास तौर से जो मोदी जी के बारे में पाकिस्तान से ओपिनियन निकलती है, जो उसके पत्रकार और पाकिस्तान सरकार के जो रिप्रेजेंटेटिव हैं मोदी जी के बारे में जिन शब्दों का प्रयोग करते हैं, उससे साफ पता चलता है कि पाकिस्तान को तो मोदी से इतनी चिढ़ और नफरत है। तो आप समझ सकते हैं आखिर पाकिस्तान जो कि भारत को हमेशा अपना दुश्मन मानता है, तो ऐसा दुश्मन देश क्या कभी भारत का भला चाह सकता है? और ख़ास तौर से जो पाकिस्तान मोदी जी से नफरत करता है, तो आप सोच सकते हैं कि आखिर मोदी जी ने पाकिस्तान या चीन के साथ ऐसा क्या किया कि पाकिस्तान तो मोदी जी से चिढ़ता ही है और उनको भारत का अगला प्राइम मिनिस्टर बनने देखना नहीं चाहता और यही चाहता है चीन भी मोदी जी अगले पीएम न बने, उसकी जगह भारत के अगले पीएम बने राहुल गांधी जी। तो आप समझिए इस बात को कि आखिर राहुल गांधी जी ऐसा क्या कर देंगे चीन और पाकिस्तान के लिए कि दोनों ही देशों के लोग और दोनों देशों की सरकारें कांग्रेस को या फिर कहें कि राहुल गांधी जी को भारत का प्रधानमंत्री बनते देखना चाहता है, लेकिन मोदी जी को नहीं। और इनफैक्ट यही बात अभी कुछ दिन पहले ही मोदी जी ने भी यही कहा कि आखिर Kyon Pakistan या चीन जैसे देश राहुल गांधी के सपोर्ट में बातें कर रहे हैं, उनको भारत का पीएम बनते देखना चाहते हैं। और इसका मैं आपको अभी एक एग्जांपल देता हूं कि फवाद चौधरी, जो कि पाकिस्तान के पूर्व आईटी मिनिस्टर पीएम इमरान खान की सरकार में रह चुके हैं, जिनके कमेंट्स न सिर्फ मोदी पर बल्कि भारत पर ऐसी ऐसी आई हैं जिसे साफ पता चलता है कि ये पाकिस्तानी जो माइंडसेट है वह बढ़ते डेवलप्ड होते भारत से कितना परेशान है, कितना चिढ़ मची है पाकिस्तान के मन में। जैसे आप अभी स्क्रीन पे सामने देख सकते हैं फवाद चौधरी का ये ट्वीट, जब भारतीय इसरो का चंद्रयान टू क्रैश लैंड हुआ था, तब किसी देश के एक आईटी मिनिस्टर का बयान, और जो काम आता नहीं पंगा नहीं लेते ना डियर इंडिया, यानी भारतीय कोशिश का मजाक उड़ाया था। और उससे पहले एक ट्वीट और देखिए, India only way now you can reach moon is through Bollywood, another hundred crore and you guys will be on the moon. On a serious note, extremist always fail and you failed. यानी फवाद चौधरी ने कहा भारत सिर्फ बॉलीवुड के थ्रू ही यानी पिक्चरों में ही चांद पे पहुंच सकता है। तो ये है एक आईटी मिनिस्टर का बयान कि दिखाता है कि भारत के प्रति कितना हेट रखते हैं ये पाकिस्तानी। मोदी जी के बारे में तो पूछिए मत, क्योंकि फवाद चौधरी का ही यह एक ट्वीट दिखाने के लिए काफ़ी है, जिसमें फवाद चौधरी ने कहा, today remind us the importance of contraceptives hash Modi birthday. यानी अगर जो लोग नहीं समझे तो आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि मोदी जी के बर्थडे पे ये ट्वीट किया था, जिसका मतलब ये निकलता है कि पाकिस्तान के लिए कितना इम्पोर्टेंट होता अगर कंट्रासेप्टिव यानी बच्चे को जन्म होने से रोकने के लिए जो दवाई खाई जाती है उसका उपयोग होता, यानी मोदी जी का जन्म ही ना होता। तो अब आप सोचिए कि ऐसे देश के लोग या ऐसा देश क्यों मोदी जी से पीछे छुड़ाना चाहते हैं। तो दोस्तों, इस पर आपका क्या कहना है, आप नीचे comment करके बता सकते हैं। Thank you.